सो हिलो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो आज हम आपसे पूछने वाले हैं कुछ IQ level questions तो चलिए शुरू करते हैं Question No. 1. Railway की पट्रियों के पास लगे WL Board का क्या मतलब होता है? Answer. पट्रियों पर जहां WL Board लगा होता है, वहन चालक को होन बजाना होता है. Question No. 2. रात में लाश को अकेला क्यों नहीं छोड़ते हैं? Answer. ऐसा मानते हैं कि मृत्यों के बाद आत्मा शरीर छोड़ देती है और शरीर खाली रह जाता है. उस समय बहुत सी बुरी आत्माएं भी वहां घूमती रहती है. वे उस खाली शरीर में प्रवेश ना कर पाएं इसलिए लाश को अकेला नहीं छोड़ते हैं. Question No. 3. मोबाइल नम्ब दस अनको का ही क्यों होता है? Answer जो क्रमशह 10 या 100 लोगों को ही वित्रित हो सकेंगे. यदि 9 अनको का मोबाइल नम्ब भी होगा, तो भी एक लिमिट तक ही नम्ब बनाए जा सकेंगे. लेकिन देश की जनसंख्या करीब 140 करोड है, तो सभी को मोबाइल नम्ब नहीं दिया जा सकता. जब गणना के मुताबिक 10 अनकों से लगभग, 1000 करोड अलग-अलग, मोबाइल नम्ब बनाए जा सकते हैं. ये ही वजह है कि देश में 10 अनकों का मोबाइल नम्ब है. एक व्यक्ती सन 1950 में पैदा हुआ, और 1950 में ही मर गया, लेकिन मरते वक्त उसकी उम्र 50 साल थी, तो बताए कैसे? आंसर दरसल वह व्यक्ती पैदा तो सन 1950 में ही हुआ था, लेकिन मरते वक्त सन 2000 में वह अस्पताल के कमरा नम्ब उन्नीस सो पचास में मरा उसे वक्त उसकी उम्र 50 साल थी. Q5. गाय दूद देती है, मुर्गी अंडा देती है, ऐसा कौन है, जो दोनों ही देता है? आंसर दुकांदार जो दूद वह, अंडा दोनों रखता है? Q6. एक लड़की से नाम पूछने पर वह कहती है, पिता के नाम से पहले और माता के नाम, के बाद जो आता है, वही मेरा नाम है तो बताए, उसका नाम क्या है? आंसर उस लड़की का नाम है श्री देवी, क्योंकि अक्सर पिता के नाम के पहले श्री लगाया जाता है, और माता के नाम के बाद देवी लगाया जाता है? Q7. अंग्रेजी का तीन अक्षर का कौन सा शब्द है, जो लड़की को महिला बना देता है? आंसर वह शब्द है, एज तो दोस्तों यह वीडियो तो यही पर समाप्थ होता है, अगला वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें साथ